YCT के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोग का हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए ले आए हैं यूपी पीसीएस के थ्रू, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के थ्रू ro aro की वैकेंसी आने वाली है अक्टूबर माह में। उसके आप प्रैक्टिस सेट, सॉल्व पेपर दोनों माध्यमों में, हिंदी इंग्लिश या इंग्लिश का फुल वर्जन मार्केट में उपलब्ध है। आप किसी भी स्टोर या Yct books dot com या YCT के ऐप के थ्रू परचेज कर सकते हैं। ये प्रैक्टिस बुक पांच सेट इसमें जीएस, पांच सेट इसमें हिंदी दिया हुआ विद ओमार सीट जो भी इसमें साथ फ्री है, आपको मार्केट में उपलब्ध है इस समय, आप इसको परचेज कर सकते हैं। ये एकदम बिल्कुल नई बुक आई है इस बार के नए पैटर्न को देखते हुए, जैसे पीसीएस के क्वेश्चनों में कुछ बदलाव इस बार किए गए तरीके पूछने में, उसके मद्देनजर रखते हुए किए गए थे। पूर्व परीक्षाओं के इसमें टॉपिक वाइज विश्लेषण चार्ट दिए गए कि किस टॉपिक से क्या प्रश्न आ रहे थे, किस प्रश्न में से टॉपिक से प्रश्न बिल्कुल नहीं आ रहे, किस टॉपिक से कितने क्रम प्रश्न आ रहे हैं, इसको मद्देनजर रखते हुए बनाया गया है। ये पूरा टेबल इसमें दिया हुआ है, जो भी हम आपको पूरा इसमें डिटेल में दिखाएंगे। इसमें सिलेबस भी इसका पूरा दिया हुआ है और इसमें ओमार सीट तो दी हुई है, साथ ही कुछ सेलेक्टेड स्टूडेंट जो पिछले बार के कुछ सेलेक्टेड स्टूडेंट उनसे कुछ प्रश्नों को मंगाया गया था, यहाँ पे उनको इसमें सम्मिलित किया गया है तथा उनके द्वारा भी ये बुक तैयार पूरा पूर्णतः तैयार की गई है। कुछ लड़के इसमें मेंस दे रहे थे, उनकी तैयार तरफ से भी कुछ प्रश्नों को बनवा के मंगाया गया था। इस बार प्रैक्टिस सेट को बड़ा बढ़िया तरीके से निकाला गया है। आइए इसके प्रश्नों को आपको दिखाते हैं। इसके साथ ही आप अगर ro aro की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी ये सात प्लानरों को या यूपी की एक स्पेशल जो प्लानर निकली थी एक मोटी सी, इसको मंगाकर पढ़ सकते हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सारे प्रश्नों को दिए गए हैं, जिसकी क्लास हमारे यूट्यूब चैनल पे प्रतिदिन चल रही है। इसको आप पढ़ सकते हैं पीसीएस की तैयारी के लिए या ro aro या जो एपीएस की वैकेंसी आनी है दो एक दिन में आ जाएगी, जहां तक उसका नोटिफिकेशन आने वाला है, उसके लिए भी आप इस बुक को हमारे यूट्यूब चैनल पे आकर दिन प्रतिदिन पढ़ सकते हैं। डेली इसकी क्लास चल रही है, टीचरों द्वारा पढ़ाया जा रहा है। इतिहास खत्म हो चुका है, पॉलिटी बीच में चल रही है और भूगोल भी में भी समाप्ति है और भी नए टॉपिक स्टार्ट होने वाले हैं। तो इस बुक को आप जल्द से जल्द परचेज कर लीजिए, उसके साथ ही ये बुक भी परचेज कर लीजिए। अगर आपको किसी भी एग्जाम की तैयारी में रिवीजन करना है तो इस बुक को मंगा सकते हैं, जो भी समान ज्ञान की एनसीईआरटी बेस्ड जीके, जिसमें 27 किताबों का निचोड़ दिया गया है एनसीईआरटी की, कक्षा 6 से 12 तक की एनसीईआरटी का निचोड़ है इसके अंदर। इसको आप मार्केट से मंगा कर पढ़ सकते हैं। इससे रिवीजन के लिए काफी हेल्पफुल बुक है ये, बहुत ही शानदार बुक थी ये। इसमें पीसीएस से कम से कम 20 से 30 प्रश्न लगातार लाइन टू लाइन फंसे थे। आइए आपको हम दिखाते हैं ro aro practice book कैसी बनाई गई इस बार। पांच सेट जीएस, पांच सेट हिंदी के दिए गए हैं, साथ में सिलेबस दिया गया है। ये देखिए ट्रेंड एनालिसिस दिया गया है पांच सालों के पेपरों का, विगत वर्षों में जितने भी पूछे गए प्राचीन इतिहास से। देखिए प्राचीन इतिहास जो टॉपिक था उससे प्राचीन राजवंश का जो टॉपिक है प्राचीन राजवंश, उससे देखिए कितने क्वेश्चन आए।
2014 में तो आए, 2016 में तो आए, 2017 में तो आए, 2016 पुनर्परीक्षा में नहीं आए और 2021 में तो बिल्कुल ही एक क्वेश्चन पे आके अटक गया। 2016 में आया ही नहीं, फिर एक क्वेश्चन आए। फिर अठारह आठ सौ से 1200 तक में कोई क्वेश्चन नहीं आया, सिर्फ 2017 में आए हैं। विदेशी यात्री से एक क्वेश्चन 2021 में बस पूछा गया। मध्यकालीन इतिहास का देख सकते हैं, इसमें क्वेश्चन कितने कम आ रहे हैं, दो एक चार दो। मुगल साम्राज्य से दो चार दो पाँच एक। 2016 में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पांच क्वेश्चन आए थे, 2021 में सिर्फ दो क्वेश्चन आए हैं। और इसके बाद आधुनिक भारत मेन टॉपिक है जो इतिहास का आपका जो सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है इस समय। सामाजिक धार्मिक आंदोलन, निम्न जाति मजदूर संघ अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, दो क्वेश्चन 2021 में आए थे। मुख्य संस्थान संस्थाएं, संधियां, आयोग, अधिनियम से तीन क्वेश्चन, समाचार पत्र पत्रिकाओं से एक क्वेश्चन, स्वतंत्रता आंदोलन से एक क्वेश्चन, विविध के जो कुछ भी और टॉपिक थे कि महात्मा गांधी ने क्या किया और भी कुछ जिससे संबंधित उनकी पुस्तकें कौन सी थी, उससे संबंधित जो भी आधुनिक इतिहास या भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रश्न थे उससे सात प्रश्न आए थे। इससे टॉपिक से ज़्यादा आते रहे। देखिए 2016 में छह प्रश्न आए थे, इससे पहले इन समय से बहुत देखिए इधर मॉडर्न टॉपिक जो भी हैं आठ दस क्वेश्चन ऐसे ही आते रहे हैं। तो मॉडर्न हिस्ट्री में देखा जाए तो मॉडर्न से ज़्यादा प्रश्न आते हैं। आप मॉडर्न की तैयारी बहुत ही लग के करते रहिए। फिर भूगोल के टॉपिक हो गए, देखिए भूगोल में भी प्रश्न अच्छे खासे आए हुए हैं लगातार। भारत का अलग दिया है, विश्व का अलग दिया हुआ है। फिर संविधान के देखिए पूरे डिटेल में दिए हुए हैं। फिर अर्थव्यवस्था, फिर साइंस का देखिए दिया हुआ है। फिर कंप्यूटर का अलग से दिया है, इन्वायरमेंट का अलग से दिया हुआ है। इन्वायरमेंट के दो सालों से, दो तीन सालों से देखा जा रहा है कि बहुत अच्छे प्रश्न आ रहे हैं। इन्वायरमेंट की भी, भी तैयारी अच्छी रही है, सात और चौदह क्वेश्चन आते रहे हैं लगातार, बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न पूछते रहे हैं इस समय। इधर देख सकते हैं इन्वायरमेंट से अलग से क्वेश्चन थे, कंप्यूटर से कभी आते हैं एक क्वेश्चन, कभी दो क्वेश्चन, कभी तीन क्वेश्चन। तो कंप्यूटर थोड़ा सा भी ध्यान दिया जाए तो पढ़ सकता है। साइंस से भी काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन टोटल देखा जाए, physics, chemistry, bio, bio science tech के क्वेश्चन मिला के और भी प्रश्न अच्छे आते रहे हैं। देखिए इन सबसे जोड़े जाएंगे तो प्रश्न अच्छे खासे दस से पंद्रह बीस प्रश्न तक साइंस से भी आ जाते हैं। पिछले सालों तक देखा जाता था दो तीन सालों तक कि यूपी के क्वेश्चन बिल्कुल नदारद रहते थे कि एक क्वेश्चन आ गया, दो क्वेश्चन आ गया, तीन क्वेश्चन आ गया। पीसीएस से भी, पर पीसीएस में भी अभी भी क्वेश्चन की संख्या उतनी नहीं बढ़ी थी, पर ro aro में लगातार प्रश्नों की संख्या बढ़ती जा रही है। यूपी ट्रिपल एससी में लगातार प्रश्नों की संख्या बीस प्रश्न तो फिक्स कर दिया है यूपी ट्रिपल एससी ने, आपकी बीस क्वेश्चन आपको अब यूपी के आने ही आने हैं। उसी तरह देख सकते हैं आपकी ro aro में भी लगातार फिक्स होता चला जा रहा है कि क्वेश्चन तो आने ही है। आपको यूपी अगर पेपर देने आना है, कहीं भी अदर स्टेट के हैं तो यूपी का ज्ञान आपको लेके आना है। ये देखिए 2021 में 20 क्वेश्चन आए थे, 2016 री एग्जाम में 16, ये 2017 में 17 क्वेश्चन आया था और 2016 जो एग्जाम रद्द हो गया था उसमें भी देखिए 9 क्वेश्चन आए थे और ये 2014 का प्रश्न है जिसमें 10 क्वेश्चन आए थे। इसके बाद आप देख सकते हैं रीजनिंग और गणित, ये पीसीएस वालों के लिए एक थोड़ा सा पॉइंट फंसा देता है, जिसमें थोड़ा सा इसकी प्रैक्टिस की जरूरत है, जो आप इस प्रैक्टिस सेट से कर सकते हैं। इसमें दिया हुआ है बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन रीजनिंग मैथ के भी, इसमें भी देखिए बारह चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह ऐसे ही, मतलब दस से पंद्रह के बीच में आपको मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन मिलते जुलते मिल जाएंगे। फिर इसके बाद करंट के बारह अठारह चौबीस नौ इक्कीस प्रश्न आए हैं। विविध से भी मतलब कौन संस्था कहाँ पे स्थापित है, इस टाइप के भी क्वेश्चन कुछ इसमें आर ओ आर ओ में मिलान के थ्रू, या कौन सा उपग्रह कहीं जा रहा था वो क्या, इस टाइप के प्रश्न जो ऐसे होते हैं। आपको एक आध प्रश्न हम बता देते हैं कि विविध में कैसे कैसे प्रश्नों को दिया गया है। और हिंदी में तो आप सिलेबस के अनुसार जान ही रहे हैं कि दस दस क्वेश्चन हर टॉपिक से, छह टॉपिक से आएंगे। विलोम, पर्यायवाची, तत्सम, तद्भव, अनेक शब्दों का एक शब्द, वाक्य एवं वर्तनीय अशुद्धियां, विशेष एवं विशेषण। स्टैटिकल क्वेश्चन जैसे आ रहे हैं कि मिलान वाले देखिए, केरिया जनजातियां कौन सी हैं, या दीदी हैं, पीलियान है, इसी तरह की जनजातियों के कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं, या कोई कोई कला से संबंधित है, कोई नृत्य से संबंधित है, कोई पुरस्कार से थोड़ा बहुत संबंधित है, जो पुराने पुरस्कार थोड़ा स्टैटिक जीके टाइप के जो आजकल प्रश्न चल रहे हैं उसमें विविध में डाल दिए गए हैं, उन प्रश्नों को भी मिला के ये आप देख सकते हैं। इसके पहले प्रश्न पत्र को हम आपको खोल के दिखा देते हैं इसमें कैसे कैसे प्रश्न दिए गए हैं। हड़प्पा कालीन स्थल स्थल लोथल निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? हड़प्पा कालीन स्थल लोथल निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? ए सही है इसका भोगवा नदी इसका आंसर है। लोथल गुजरात राज्य के अहमदाबाद जिले में स्थित है, जो भोगवा नदी के तट पर है। यह एक हड़प्पा कालीन स्थल है जिसकी खोज एस आर राव ने की थी। दूसरा प्रश्न देखते हैं, फुलरीन में कितने कार्बन परमाणु होते हैं? साइंस का प्रश्न है, फुलरीन में कितने कार्बन परमाणु होते हैं? साठ। इसी तरह आपको सारे प्रश्न दिए हुए हैं। साथ में इसमें पेज नंबर आप देख सकते हैं पंद्रह पर आपको मार्क शीट भी दी गई कि आप प्रैक्टिस करने के बाद इसमें आकर आप अपना अभ्यर्थी का नाम भर सकते हैं, जिस दिन आप टेस्ट दे रहे हैं उसका नाम भरिए, अपना इसमें कुछ भी भर सकते हैं। परीक्षा के अंजलि मतलब हूबहू आपकी प्रैक्टिस के लिए दिए गए हैं। विषय का नाम, अनुक्रमांक, मुहर है, प्रश्न के क्रमांक है, तीक्षक अक्षर है, उत्तर पत्रक संख्या है, इधर केंद्र कोड, जिला कोड, पुस्तिका क्रमांक, पुस्त प्रश्न पुस्तिका क्रमांक है, क्वेश्चन बुकलेट नंबर है, विषय का कोड है, अनुक्रमांक है, और पूरे गोले को हूबहू जैसे आर ओ आर ओ के पेपर में आपको मिलेगा। एक सौ पचास क्वेश्चन का भरना आपको एक सौ चालीस रहता है और हिंदी वाले में आपको साठ भरना रहता है, पर इसमें पूरा पूरा जैसे ही एग्जाम में दिया जाता है वैसे ही दिया गया है। इस बुक को आप अपने नज़दीकी स्टोर से या Y C T books dot com या YCT के ऐप से भी परचेज कर सकते हैं, या फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, जियो मार्ट, मीशो अन्य वेबसाइटों से भी इस बुक को मंगा सकते हैं। मिलते हैं आपसे और अच्छी किताबों के साथ अगले दिन। धन्यवाद।